इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट यानी कि एमडीआर तपेदिक में प्रेरक बैक्टीरिया बीटा लैक्टामेज नामक एक एंजाइम का उत्पादन करते हैं। यह एंजाइम एंटीबायोटिक दवाओं को तोड़ देता है और उन्हें अप्रभावी बना देता है। नतीजतन बैक्टीरिया उपचार के लिए उपयोग किए जा रहे एंटीबायोटिक के प्रति प्रतिरोधी हो जाते हैं। Diclav-DS Dry Syrup में दो सक्रिय सामग्रियां शामिल हैं, एमोक्सिसिलिन और क्लेवुलेनिक एसिड। जबकि क्लेवुलेनिक एसिड एंजाइम को एमोक्सिसिलिन को अप्रभावी बनाने से रोकता है, एमोक्सिसिलिन तपेदिक पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मारने की दिशा में काम करता है। यह एमोक्सिसिलिन और क्लेवुलेनिक एसिड के संयोजन को प्रतिरोधी तपेदिक के लिए एक प्रभावी उपचार बनाता है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। Diclav-DS Dry Syrup को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Diclav-DS Dry Syrup एक एंटीबायोटिक है। इसमें दो सक्रिय एजेंट हैं, एमोक्सिसिलिन और क्लेवुलेनिक एसिड। अमोक्सिसिलिन जीवाणुओं के जीवित रहने के लिए आवश्यक जीवाणु सुरक्षा कवच यानी कि कोशिका दीवार को बनने से रोककर काम करता है, जबकि क्लेवुलेनिक एसिड एक एंजाइम यानी कि बीटा लैक्टामेज को बाधित करने का एक विशेष उद्देश्य प्रदान करता है जो प्रतिरोधी बैक्टीरिया द्वारा निर्मित होता है। यह कई प्रकार के संक्रमणों के लिए एमोक्सिसिलिन और क्लेवुलेनिक एसिड के संयोजन को उपचार की एक प्रभावी रेखा बनाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।